आप सभी का स्वागत है विए एक मिसा टेंग में डेर्स हम लोग जिस कंपनी के उपडेट लेने वाले हैं वेलस्पून इंडिया लिम्टेड है टेक्स्टाइल की कंपनी है अच्छा खासा विजनेस चल रहा है तो अभी हम लोग समझने वाले हैं कैसी प्रफॉर्म कर रही है हम लोगों का जो लास्ट टाइम मैंने जब डिसकस किया था वो टारगेट हम लोगों का हिट हो चुका है तब का देखें कमपनी लगा था ग्रोथ में ही है हम लोगों ने जब लाश्ट टाइम डिस्कस किया था 127 रुपीस के राउंड थी ठीक है तो अभी हम लोग इसी को डिस्कस करते हैं चार्ट पे बात करेंगे फाइनेसल कंडिसन का अल्रेडी अपडेट है कोई निउस होगी तो उसको भी चेक कर लेंगे क्योंकि कॉटर का नंबर जब आया था तो हम लोगों ने इसके उपर डिस्कस कर लिया था जो चैनल पे नहीं होचे हैं सुस्क्राब कर लिए नोट पे सेमेल जो पेस करें ताकि आने वाली वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है देखे टेस वन थर्टी सेवन रुपीस सेवन थर्टी फाइब पैसे के आसपास क्लोजिंग तो हुई पर हम लोगों का जो टार्गेट था वन थर्टी नाइन रुपीस वाला वो भी हिट हो गया आज देखें सेयर एकदम वहीं से वापस देखेंगे आपकी वन थर्टी नाइन रुपीस के अराउंड तक जाके वन थर्टी एट रुपीस 75 पैसे तक आस गया तो अभी ऐसा नहीं कि रुप जाते हैं अब देखिए लॉंग टार्गेट जो है 150 तक का हम लोगों ने अल्रेड़ी मार कर रखा है अभी इसका अपडेट लेंगे थोड़ा सा जो लोग फ्रेस बाई लेना चाहते हैं वह काउन सी पोजीशन है वह तो देखिए पॉइंट लेवल के अराउंड 128 जहां पर मैंने लाश्ट टाइम आपको अपडेट किया था वहीं पर ही थी और मैंने आपको बताया भी था कि अभी खरी सकते हैं अच्छा डिविडेंट पे आउट भी है कंपनी का तो इस बेसिस पे जो इसमें इंवेस्मेंट करना चाहते हैं वह भी करके चल सकते हैं कंपनी की बहतर है मार्केट केपिल 100 बीलियन से अवब है कंजुमर सब संडराइस मतलब जो प्रोड़क्ट हो गया टेक्स्टायल से रिलेटेट टावल्स और काफी चीज़े मैं टावल्स इसका यूज कर रखाऊ तो टावल्स इसका यूज कर रखाऊ तो देखिए 1985 में फाउंड किया गया था जन्वरी 17 को अभी कोई ऐसा latest as news नहीं है तो वही है financial condition पे अगर क्विक अपडेट दू तो पिछले 12 मेहनी की कंपनी वहां पे अच्छा प्रफॉर्म कर रही है और इस बार जून के जो थे वह भी बहतर थे और condition wise अच्छा है क्योंकि ROE बहतर है promoters की holding बहतर है तो condition में भी कोई दिक्कत नहीं है यहां देखिए और cons में नजर डाल लेते हैं तो यहां भी कोई इतनी दिक्कत की बात नहीं condition अच्छी है अगले जो नतीजे आने हैं वहां पे बताए जा रहे हैं कि अच्छे आएंगे तो financially check है already हम लोगों ने इसका quarter का result तो पहले ही check कर रखा है तो वहां पे अच्छी performance है कोई ऐसा doubt नहीं है case flow भी बहतर है ratios भी अच्छी दिख रहे हैं providers की holding पहले से increase हुई है तो यह भी अच्छी चीज आ जाती है चार्ट पे ही update लेते हैं क्योंकि वही important था इस वीडियो में तो आप देखे डारेक्ट्रेर्स अब जो क्योंकि 139 आस अराउंड तक हो चुका है तो अब आपको ध्यान रखना है resistance का जो कि 141 140 रुपीज के राउंड में entry ले सकते हैं फिलाल थोड़ी बहुत अगर profit booking आते क्योंकि अच्छी rally है तो आपको 135 वाला dip बहुत बहुत बहतरीन हो जाएगा और अगर आपका long term basis का view है तो अब देखे 140 के अराउंड close में है share तो अब हम लोग उससे भी बड़ा target लेके already mark कर लेते हैं और इसका जो है क्योंकि अब यह next target के अराउंड हो गई है तो इसको हम लोग मतलब dark में कर देते हैं और यह light में कर देते हैं तो इस हिसाब से अभी इसकी condition रने वाली है आपको 140 140 41 रुपीस 50 पैसे का resistance का द्यान रखना है इसके उपर अगर closing देता है कल भी हो सकता है कि कल इसके पार्क चला जाए तो आपको इस चीच का द्यान रखना है यही ता फिलाल इसके उपर update thank you for watching इस वीडियो मिलते हैं आपको next अपने के साथ next वीडियो में कि अच्ट